हेलो दोस्तों, क्या हाल है। आज हम बात करने वाले हैं farmer id के बारे में। farmer id में आपका पासवर्ड आपको कैसे रीसेट करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। इसके बाद में अगर आपकी जानकारी में कोई मिस्टेक हो गई है तो आप उसे सुधार कैसे करेंगे वो भी हम बताएंगे। और इसके बाद में आपका जो farmer id है उसे डाउनलोड कैसे करना है वो भी मैं आपको पूरी प्रोसेस दिखाऊंगा। तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चलिए यहाँ पर देखेंगे आपके सामने इस प्रकार का डैशबोर्ड रहेगा। अब यहाँ पर आपके सामने जो पासवर्ड की प्रोसेस है, फॉरगेट पासवर्ड इस वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। अपने मोबाइल नंबर को आपको यहाँ पर इंटर करना होगा। इसके बाद में यहाँ से आपको प्रोसेस करना है। तो चलिए आपका जो पासवर्ड है आपके मोबाइल पर ही आ जाएगा। आप वहाँ से जो मैसेज में जो पासवर्ड आता है उसी को आपको इंटर करना होगा। मैं लॉगिन करके दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर या फिर जीमेल आईडी दोनों में से कुछ भी आप डाल सकते हैं। जो पासवर्ड आया है आपके मोबाइल पर उसी को आपको यहाँ पर इंटर करना होगा। इसके बाद में यहाँ से लॉगिन कर लेंगे। चलिए इसके बाद में यहाँ पर आपकी जो प्रोसेसिंग है, फर्स्ट प्रोसेस क्या रहेगी वो देख लीजिएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं स्टेटस। आपका स्टेटस क्या है एप्लीकेशन का वो आपको चेक करना है। जैसे हम स्टेटस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते हैं दोस्तों तो आपके सामने इस प्रकार की जानकारी आ जाएगी। अब फिल क्या करना रहेगा, आपके पास अगर आपका एनरोलमेंट आईडी है तो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा, मतलब यहाँ पर इंटर करना होगा, है ना। और अगर आपके पास एनरोलमेंट आईडी नहीं है इन केस, तो अब आपको करना क्या रहेगा, आपका आधार कार्ड नंबर को भी आप यहाँ पर इंटर कर सकते हैं। दोनों में से जो भी आपके पास पॉसिबिलिटी है वो आप यहाँ पर इंटर कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर देखेंगे, जैसे हमने यहाँ पर आधार कार्ड नंबर डाल रहे हैं तो आधार कार्ड को यहाँ पर आपको इंटर कर देना है। इसके बाद में यहाँ से चेक वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे, है ना। तो हमने आधार कार्ड नंबर डाल दिया। इसके बाद में यहाँ पर चेक करना है। चेक करने के बाद में क्या आएगा वो जानकारी आपको देखना होगा। सबसे अहम बात होती है कि आपका जो एनरोलमेंट डेट है वो क्या है। चलिए यहाँ पर हम देखते हैं जिस तारीख को हमने जो एप्लीकेशन को प्रोसेस किया था सेम डे में हमारा अप्रूवल आ गया था। देखिए आप यहाँ पर 24 सितंबर को हमने यहाँ पर एप्लीकेशन आवेदन किया था। इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे कि अप्रूवल भी हमारा 24 तारीख को ही आ गया था, लेकिन थोड़ा सा समय लगा था, इसमें 15 घंटे में हमारा अप्रूवल आ गया था। आपको अपना अप्रूवल आपको चेक करना है। और इसके बाद में एक बात और जान लीजिएगा कि यहाँ पर अप्रूवल की कोई व्यक्ति विशेष आपका अप्रूवल नहीं देता है, मतलब कोई वहाँ पर अप्रूवल नहीं करता है फाइल को। दोस्तों ये ऑटो जनरेट सिस्टम जनरेट के द्वारा ही किया जाता है, कोई व्यक्ति विशेष इसे अप्रूवल नहीं देता है। तो जो आपका डॉक्यूमेंट है, अगर आपका डॉक्यूमेंट डिजिटली है तो आपका जो है अप्रूवल ऑटोमेटिकली आ जाएगा। देखिए डेट की बात करें तो डेट तो एक ही है, लेकिन यहाँ पर टाइम थोड़ा सा अलग हो गया। एम और पीएम आप यहाँ पर देख सकते हैं, टाइम थोड़ा सा चेंज हो गया है। बाकी आपका जो डेट है, डेट तो एक जैसी है, तो एक ही डेट में हमारा अप्रूवल भी आया था और थोड़ा सा टाइम चेंज हुआ था, है ना। तो आपका अगर डॉक्यूमेंट सही है तो आपको भी अप्रूवल सेम टाइम में मिल जाएगा। चलिए इसके बाद में नेक्स्ट प्रोसेस क्या है वो समझ लीजिएगा।
आप सभी के निरंतर comments आ रहे थे कि सर हमारा जो डॉक्यूमेंट्री है उसमें हमने कुछ जानकारी गलत फिल कर दिया है तो अपडेट कैसे करेंगे। तो अपडेट के लिए ये वाला ऑप्शन रहता है अपडेट माई इंफॉर्मेशन, इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप केवाईसी नॉन केवाईसी, तो हमें केवाईसी के द्वारा भी कर सकते हैं और चाहे तो आप नॉन केवाईसी के द्वारा भी कर सकते हैं। तो दोनों ही प्रोसेस इसमें दी गई है। चलिए मैं सबसे पहले फर्स्ट वाली जानकारी को हम देख लेते हैं। करना क्या रहेगा, आपका जो आधार कार्ड नंबर है उसे यहाँ पर इंटर करना होगा। एक ओटीपी आधार कार्ड नंबर पर ही आ जाएगी और जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आपने डाले थे वो भी आपको यहाँ पर इंटर करना होगा। देन इसके बाद में कंटिन्यू कर लेंगे। इसके बाद में आपकी जो डॉक्यूमेंट्री है वो आपके सामने आ जाएगी। अब नॉन केवाईसी की बात करें तो नॉन केवाईसी भी आप यहाँ से कर सकते हैं। एग्जिस्टिंग जो भी पहले से जिनका है, पहले से आवेदन कर चुके हैं, कुछ आपको कोई रिजेक्शन आया है तो करिएगा। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ से आपकी जो प्रोसेसिंग है वो आगे बढ़ जाएगी। अब देखिए यहाँ पर एक और जानकारी निकल कर आ रही है, वो आपको देख लेना है। दोस्तों अगर आपके पास farmer id और इनरोलमेंट आईडी अगर दोनों ही नहीं है तो आपको क्या करना होगा, आपका आधार कार्ड नंबर को यहाँ पर इंटर करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार की जानकारी आ जाएगी। आपका जो स्टेटस है वो भी आपको दिखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको शो माई डिटेल है ना, फॉर्मर की डिटेल, तो इसके ऊपर आप जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो दोनों प्रोसेस आपके सामने देखने को मिल जाएगी। फॉर्मर एनरोलमेंट आईडी भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी और यहाँ पर farmer id भी मिल जाएगी। मैंने सिक्योरिटी रीजन के कारण से हाइड किया है। तो यहाँ पर आप इन दोनों में से कोई सी भी एक जानकारी को आपको यहाँ पर कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद में आपको अब जो नई प्रोसेस है वो देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर अब आपका जो आईडी है उसे आपको डाउनलोड कैसे करना है, तो उसके लिए आपको रजिस्टर्ड फार्मर लिस्ट इस, इस वाली प्रोसेस के ऊपर क्लिक करना होगा। चलिए यहाँ पर करना क्या रहेगा, डिस्ट्रिक्ट आपको सिलेक्ट करने की जरूरत नहीं। अब यहाँ पर आपका जो तहसील और तालुका जो भी है उसे आपको सिर्फ सिलेक्ट करना होगा। यहाँ पर बाहर आपको क्लिक कर देना है, एक बार आपको क्लिक करना है। इसके बाद में गांव और शहर जहां पर आपकी जमीन स्थित है उस जगह को आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर देखेंगे जो भी आपका गांव है उसके ऊपर टिक मार्क लगाएंगे, वापस से आपको बाहर एक बार क्लिक करना होगा। इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे खुद की जमीन है तो और ऑनरशिप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे कैटेगरी, कैटेगरी में आपकी जमीन जो है एक हेक्टेयर से कम है या फिर एक हेक्टेयर से ज़्यादा है, मतलब एक हेक्टेयर से लेकर के दो हेक्टेयर के बीच में है या फिर दो हेक्टेयर से ऊपर है। तो एक हेक्टेयर के लिए फर्स्ट वाला ऑप्शन और एक से लेकर दो हेक्टेयर के बीच में है तो सेकंड वाला ऑप्शन, और इसके बाद में ज़्यादा ज़मीन है तो थर्ड वाला ऑप्शन है, है ना। तो जो भी आपकी ज़मीन है उसके अनुसार आपको यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। हमने लगाया है सेकंड वाले ऑप्शन के ऊपर टिक मार्क, ठीक है सर। राइट में वापस से आपको टिक लगाना है। इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे अप्रूवल की जानकारी, तो अप्रूवल आपका पेंडिंग है या फिर वेरीफाई है क्या है, तो आपको यहाँ पर वेरीफाई अप्रूवल वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे शो माई लिस्ट है ना, फॉर्मल लिस्ट, इसके ऊपर जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपकी स्वयं की लिस्ट आपके सामने यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगी। मतलब आपकी जो farmer id है वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और इसके बाद में आपका जो फार्मर जो इनरोलमेंट आईडी है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा, आपका नाम भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, सारी जानकारी आपको इधर ही आपको देखने को मिल जाएगा। चलिए मैं आपको दिखा भी देता हूँ, जैसे हिंदी में नाम क्या है, इंग्लिश में नाम क्या है, डेट ऑफ बर्थ क्या है, सब कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। कब जनरेट हुआ था, पूरी तमाम जानकारी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। अब करना क्या रहेगा, अब आपके सामने एक ऑप्शन रहता है यहाँ पर एक्सपोर्ट Excel, इस वाली जो फाइल है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करते हैं तो एक फाइल आपके सामने यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी। डाउनलोड होने के बाद में यहाँ पर देख सकते हैं आप, आपकी जो फॉर्मेट आपकी आईडी है उसे आप यहाँ पर Excel के फॉर्मेट में जनरेट होगी। दोस्तों अभी फिलहाल में पीडीएफ वाला ऑप्शन नहीं आया है, सिर्फ Excel में ही आपको मिलेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सिक्योरिटी रीजन के कारण से कुछ जानकारियों को मैंने हाइड किया है। यहाँ पर आपका नाम से लेकर के तो पूरी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। आप चाहें तो इसका भी प्रिंट आउट ले सकते हैं। चलिए मैं आपको प्रिंट दिखा देता हूँ। जैसे हमने प्रिंट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पर इस प्रकार से आपकी जानकारी आ जाएगी। थोड़ा सा आप यहाँ पर इसे जूम कर लीजिएगा, अगर आपको नहीं दिख रहा है तो थोड़ा सा जूम करके निकाल सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक तो करना ही है, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लेना ताकि जो भी हम वीडियो दे आप तक फटाफट पहुंच जाए। धन्यवाद आप सभी का वीडियो देखने के लिए। आपका दिन शुभ रहे।